Hello my lovely kids this is Kavita Sahu और आज हम बात करने वाले हैं हमारा देश टॉपिक पर। इस पिक्चर को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज हम अपने देश की प्राकृतिक सौंदर्यता के बारे में बात करने वाले हैं। ये देखिए, ये जो पहाड़ आपको दिख रहे हैं, ऐसे कई सारे पहाड़ हमारे देश में हैं, जो हमारे देश की प्राकृतिक सौंदर्यता का बखान करते हैं। और नदियों और समुद्र का लहलाता हुआ जल सभी का मन मोह लेता है। तो आप इस चित्र को अच्छे से देखिए और मुझे बताइए चित्र में क्या क्या है। यस, चित्र में पहाड़ है, समुद्र है, समुद्र में जहाज़ है, सूरज है, बादल है, खुला आसमान है, हाउस बोट है और कुछ बच्चे और कुछ लोग हैं। पहाड़ पर क्या है? देखिए, पहाड़ पर बर्फ़ है और कुछ लोग पहाड़ पर ऊपर जा रहे हैं। लोग पहाड़ पर ऊपर क्यों जा रहे हैं? क्योंकि वे वहाँ घूमने आए हैं और पहाड़ पर ऊपर जाकर देखना चाहते हैं, तो इसीलिए वे पहाड़ पर ऊपर जा रहे हैं। क्या आपने कभी पहाड़ देखा है? ओके, अगर आपने नहीं देखा तो इन छुट्टियों में आप ज़रूर जाइएगा और पहाड़ देखकर आइएगा। लोग पहाड़ पर कैसे चढ़ रहे हैं? देखिए, कुछ लोगों के पास एक स्टिक है, वे उसकी सहायता से ऊपर चढ़ रहे हैं और कुछ गधे के ऊपर बैठकर ऊपर जा रहे हैं। क्या आपने कभी समुद्र देखा है? ये देखिए, ये क्या है? समुद्र। समुद्र कैसा होता है? बहुत बड़ा। हाँ, लोग समुद्र किनारे क्या कर रहे हैं? कुछ बच्चे हैं जो समुद्र किनारे खेल रहे हैं और कुछ वहाँ की रेत से पहाड़ बना रहे हैं। अगर आप कभी समुद्र में जाते तो आप क्या करते? हम समुद्र किनारे बैठकर खूब एंजॉय करते, फुटबॉल खेलते, वहाँ की रेत से घर बनाते, पहाड़ बनाते और बैठकर धूप सेकते। आप अपने घर में धूप कहाँ सेकते हैं? ठंड के मौसम में हम अपने घरों के बाहर और छत पर बैठकर धूप सेकते हैं। आई होप आप सभी को अपने देश की प्राकृतिक सौंदर्यता के बारे में जानकर बहुत मजा आया होगा। Thank you.